दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे tiktok एप्लीकेशन के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको ये बताऊंगा कि आप लोग किस तरीके से tiktok एप्लीकेशन पर अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हो, किस तरीके से आप लोग tiktok को यूज़ कर सकते हो। इसके अलावा मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आप लोग tiktok एप्लीकेशन पर अपनी वीडियो को किस तरीके से वायरल कर सकते हो, क्योंकि दोस्तों आपको पता होगा कि tiktok एक ऐसी एप्लीकेशन है जहां पर आप लोग अपनी वीडियोस को अपलोड करके पैसे कमा सकते हो और आ, आप लोग वहां पर दूसरों की वीडियोस को देख भी सकते हो, ठीक है। सो चलें आज की इस वीडियो को यहीं पे करते हैं शुरू। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि मैं आपके लिए इसी तरह के और भी मज़े मज़े के ट्यूटोरियल लेके आता रहता हूँ। सो चलें आज की इस वीडियो को यहीं पे करते हैं शुरू। देखें दोस्तों, पहले तो आपने क्या करना है, आपने प्ले स्टोर पर आ जाना है, ठीक है। प्ले स्टोर पर आने के बाद आपने यहाँ से tiktok एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, ठीक है। देखें दोस्तों, मैं यहाँ पे आपको बता दूं, आपने tiktok को गूगल से डाउनलोड नहीं करना, ठीक है, क्योंकि गूगल पर आपको काफ़ी सारे क्रैक वर्जन मिलते हैं जो कि आपके मोबाइल के सिस्टम को हैक करते हैं, ठीक है। तो आपने tiktok को प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद आप इसे ओपन कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर देखिए मैं इसे ओपन करता हूँ और आपको कंप्लीट डिटेल देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर देखें ये ओपन हो चुका है। अब आपके सामने यहाँ पर दो ऑप्शन आएंगे, ठीक है। एक होगा फॉलोइंग, उसके बाद है फॉर you. देखिए जो भी वीडियो ट्रेंड में आती है वो आपको यहाँ पर फॉर you में देखने को मिलती है और जो जितने बंदों को आप फॉलो करोगे वो आपको फॉलोइंग में देखने को मिलेंगे, ठीक है। इसके अलावा सर्च वाला आइकन है, आप इस पर क्लिक करके किसी भी यूज़र को सर्च कर सकते हो, कोई भी टॉपिक यहाँ पर सर्च कर सकते हो, ठीक है। सो अभी हम बात करते हैं किस तरीके से आप लोग यहाँ पर अपना अकाउंट क्रिएट करोगे। तो आपने प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखें चार ऑप्शन आपको शो होंगे, ठीक है। पहला देखें यूज़ फ़ोन और ईमेल, उसके बाद है कंटिन्यू विद फेसबुक, उसके बाद है कंटिन्यू कंटिन्यू विद गूगल, ठीक है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आपने यूज़ फ़ोन और ईमेल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, ठीक है, क्योंकि इससे ये होगा कि आपका मोबाइल नंबर और आपका अकाउंट वेरीफाई हो जाएगा, ठीक है। तो मैं यूज़ फ़ोन और ईमेल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। दोस्तों यहाँ पर देखें कुछ इस तरीके से इंटरफेस ओपन हो चुका है, ठीक है। अब आपने क्या करना है, आपका जो मोबाइल नंबर है वो आपने इंटर कर देना है। जैसा कि मेरा यहाँ पर मोबाइल नंबर ये वाला है, तो यहाँ पर मैं मोबाइल नंबर इंटर कर दूंगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए मैंने मोबाइल नंबर इंटर कर दिया। उसके बाद आपने सेंड कोड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इससे ये होगा कि आपने जो मोबाइल नंबर इंटर किया होगा उस मोबाइल नंबर पर आपको एक वेरिफिकेशन कोड आएगा, ठीक है। जैसे आप वो कोड इंटर करोगे आपका जो अकाउंट होगा वो वेरीफाई हो जाएगा, ठीक है। देखिए अभी यहाँ पर जो है टाइम हमें यहाँ पर शो कर रहा है, तो इतने टाइम में हमारे पास ओ आ जाएगा। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा वेट करते हैं। दोस्तों जैसे आपके मोबाइल नंबर पर वेरिफिकेशन कोड आएगा या कोड खुद ब खुद ऑटोमेटिक लग जाएगा, उसके बाद कुछ इस तरीके से इंटरफेस ओपन होगा, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर आपने क्या करना है, आपने अपनी बर्थडे बर्थ डेट जो होती है वो आपने यहाँ पर इंटर कर देनी है। जैसा कि फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर इंटर कर लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद आपने नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपके सामने नेक्स्ट स्टेप आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए वो कह रहे हैं कि अपना पासवर्ड इंटर करें, तो आप लोग यहाँ पर अपना पासवर्ड इंटर कर सकते हो, लेकिन आपने यहाँ पर अपना एक स्ट्रॉन्ग सा पासवर्ड रखना है ताकि आपका जो अकाउंट है वो आने वाले टाइम में सिक्योर हो, ठीक है। तो यहाँ पर मैं एक पासवर्ड इंटर कर देता हूँ। दोस्तों जैसे आप लोग पासवर्ड इंटर करोगे तो आपने यहाँ पर अपना यूज़र नेम इंटर कर देना है। जैसे कि यहाँ पर मैं अपना यूज़र नेम इंटर कर देता हूँ, ठीक है। यूज़र नेम का मतलब ये होता है कि आप अपने नेम के साथ कुछ वर्ड्स यूज़ कर सकते हो, ठीक है। जैसे कि मैंने यहाँ पर आपको यहाँ पर लिख के दिखा देता हूँ। ये देखें वो कह रहे हैं कि ये जो यूज़र नेम है पहले यूज़ हो चुका है, तो यहाँ पर हम अगेन एक और ऐड कर देंगे और ये हमारा जो यूज़र नेम है वो यहाँ पर आ चुका है, ठीक है। उसके बाद साइन अप वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और देखें हमारा जो अकाउंट है वो क्रिएट भी हो चुका है और वेरीफाई भी हो चुका है, ठीक है। उसके बाद आप इसे अलाउ कर सकते हो और यहाँ पर अब बात करते हैं कि आप इसे यूज़ किस तरीके से करोगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आपने क्या करना है, ये जो फॉलोअर्स हैं आप इन्हें फॉलो वगैरह कर सकते हो। आपने प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। और यहाँ पर देखें आप अपना यूज़र नेम और भी बहुत सारी डिटेल ऐड कर सकते हो। यहाँ पर देखें पहले मैं आपको इसकी थोड़ी सी सेटिंग बता देता हूँ, ठीक है। देखें दोस्तों यहाँ पर क्या होता है, आप जितने बंदों को फॉलो करोगे वो यहाँ पर शो होंगे, जितने आपके फॉलोअर्स होंगे वो आपको यहाँ पर शो होंगे, आपकी वीडियोस पर जो टोटल लाइक होंगे वो यहाँ पर शो होंगे, ठीक है। इसके अलावा आपकी जो है आप अपना बायो ऐड कर सकते हो, आप अपनी बायो के अंदर क्या लिखना चाहते हो वो कर सकते हो। एडिट प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपना बायो वगैरह, अपना यूज़र नेम, अपनी फ़ोटो वगैरह यहाँ पर लगा सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर मैं एक पिक्चर जो, जो है आपको ऐड करके दिखा देता हूँ ताकि आपको अच्छी तरीके से समझ आ सके, ठीक है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर हम ले लेते हैं ये वाली पिक्चर, देखें ये वाली पिक्चर ले लेते हैं। मैं आपको जो है एक समझाने के लिए बता रहा हूँ, आप आपने अच्छी सी पिक्चर यूज़ करनी है ताकि ताकि आप ताकि जो आपका अकाउंट है लोग उससे जो है इंस्पायर जो है अट्रैक्टिव हों, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मैं एक स्क्रीनशॉट यहाँ पर ऐड कर देता हूँ, यहाँ पर उसके बाद सेव कर देंगे और हमारा जो स्क्रीनशॉट होगा, हमारी जो पिक्चर होगी वो यहाँ पर ऐड हो जाएगी, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर बात करते हैं, ये देखिए इसकी सेटिंग वगैरह हो चुकी है। अगर आप इसके अंदर मज़ीद सेटिंग करना चाह रहे हो तो व्यू सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप इसके अंदर वीडियो डाउनलोड्स, अपनी प्राइवेसी जो भी है वो रख सकते हो, ठीक है। यहाँ पर देखिए अगर आप मज़ीद अपने जो अकाउंट्स हैं वो ऐड करना चाह रहे हो तो वो भी कर सकते हो, ठीक है।
तो यहाँ पर बात कर लेते हैं प्राइवेट अकाउंट की, और ये जो लाइक्स वगैरह हैं ये आप पे डिपेंड करता है कि आप यहाँ पर कौन सा ऑप्शन रखना चाहते हो। और यहाँ पर सेटिंग प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं और यहाँ पर देखिए मैनेज अकाउंट, बैलेंस, प्राइवेसी, आप अपनी प्रोफाइल को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हो, ठीक है। कॉपी लिंक का ऑप्शन है, यहाँ पर कॉपी करके शेयर कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पर देखें प्राइवेसी है, मैनेज अकाउंट है, आप अपने हिसाब से रख सकते हो, ठीक है। और यहाँ पर मज़ीद मैं आपको डिटेल दे दूँ, यहाँ पर देखिए मैं आपको यहाँ पर क्रिएटर टूल्स का ऑप्शन दिखाता हूँ। इस पर क्लिक करके आप इसकी जो एनालिटिक्स है, कितने व्यूज़ है, कितने वो है, ऐड सेटिंग को ऑन कर सकते हो। सो ये आप पे डिपेंड करता है, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं कि आप लोग यहाँ पर वीडियो को किस तरीके से अपलोड करोगे, ठीक है। दोस्तों देखिए यहाँ पर सेंट्रल में आपको वीडियो वाला आइकन मिलता है, आपने इस पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर tiktok का जो कैमरा होता है वो आपके सामने ओपन हो जाएगा, ठीक है। पहले आपने इसे अलाउ कर देना है ताकि ये आप जो है कर सको, ठीक है। तो अब देखिए मैं इस पर क्लिक करूँगा और यहाँ पर जो मेरा कैमरा होगा tiktok का वो ओपन हो जाएगा, ठीक है। अभी मैं अपने कैमरे को क्लोज़ कर देता हूँ ताकि मेरा जो बैकग्राउंड है वो यहाँ पर नज़र ना आए, ठीक है। उसके बाद देखिए अपलोड वाला ऑप्शन है, इसके तमाम फ्यूचर आप देख सकते हो, ठीक है। यहाँ पर मैं अभी इसका जो कैमरा है वो कर देता हूँ ऑफ ताकि आपको अच्छे तरीके से यहाँ पर नज़र ना आए, ठीक है। उसके बाद देखें आप इसका जो कैमरा वगैरह है वो चेंज कर सकते हो, ठीक है, अपने हिसाब से रख सकते हो। इसकी जो स्पीड वगैरह, इसका जो ऐड साउंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करके अपना साउंड ऐड कर सकते हो अपनी वीडियो के अंदर, ठीक है। उसके बाद बात करें यहाँ पर देखें स्टोरी वगैरह आप लगा सकते हो, टेम्पलेट वाला ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके आपको यहाँ पर काफ़ी सारे टेम्पलेट मिलते हैं जो कि आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा हम बैक आएंगे और यहाँ पर इस तरीके से आप वीडियो को अपलोड कर सकते हो, ठीक है। अगर आप गैलरी के अंदर से कोई वीडियो लेना चाहते हो तो अपलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप उस वीडियो को यहाँ पर ला सकते हो और इसकी एडिटिंग वगैरह भी यहीं पर कर सकते हो, ठीक है। दस मिनट तक ही आप वीडियो अपलोड कर सकते हो। यहाँ पर देखें एक वीडियो मैं आपको अपलोड करके दिखा देता हूँ, ठीक है। जैसे कि मैं एक पिक्चर ले लेता हूँ, ये वाली, इसे ले लेंगे, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर दिखा देता हूँ। मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ कि किस तरीके से आप वीडियो जो है कर सकोगे, ठीक है। उसके बाद देखें आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा ऐड साउंड का, ठीक है। इस पर क्लिक करके ये जो साउंड होगा वो हमारा ऑटोमेटिक भी यहाँ पर लग जाता है, तो अगर आप चेंज करना चाहो कर सकते हो। यहाँ पर इफ़ेक्ट वगैरह भी ऐड कर सकते हो, ठीक है। मैं इफ़ेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करूँगा तो इफ़ेक्ट आ जाएंगे, ठीक है। उसके बाद देखें आपको नेक्स्ट वाला ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर देखें ये नेक्स्ट वाला ऑप्शन है, आपने इस पर क्लिक कर देना है। जैसे मैं नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करूँगा उसके बाद क्या होगा कि हम अपनी वीडियो को, अपनी वीडियो का जो टाइटल है वो देंगे, डिस्क्रिप्शन देंगे और हमारी जो वीडियो होगी वो यहाँ पर जो है ट्रेंड में आ जाएगी, ठीक है। तो स्टार्टिंग में मैंने आपको बोला था कि मैं आपको एंड में एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिससे आपकी वीडियो वायरल होगी, ठीक है। दोस्तों आपने क्या करना है मैं आपको पहले बता देता हूँ। देखिए मैं आपको वीडियो के वीडियो स्क्रीन पर कुछ हैशटैग दे दूंगा जो कि आप अपनी वीडियो के अंदर यूज़ कर सकते हो, जिससे आपकी वीडियो वायरल हो सकती है, ठीक है। लेकिन जब आप अपनी वीडियो को अपलोड करने लगोगे तो वहाँ पर आपको ट्रेंडिंग हैशटैग भी मिलते हैं जो कि आप यूज़ कर सकते हो। लेकिन जो हैशटैग मैं आपको दे रहा हूँ, अगर आप अपने इन इन अपनी वीडियो के अंदर यूज़ करोगे तो आपकी वीडियो के वायरल होने के चांस काफ़ी ज़्यादा हो जाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग tiktok पर अकाउंट क्रिएट करके यूज़ कर सकते हो। आई होप कि आज की ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दें ताकि अगली वीडियो आप तक पहुंच सके।